हलो दोस्तो गुड आप्टर नून स्वागत है आपका किरन की फुलवारी में यह देखिए कल जो मैंने आपको काम दिखाया था पॉली बैग में मैं कैसे फ्री के प्लांट जो निकल रहे है मेरे गार्डन में छोटे-छोटे सैपलिंग उनको मैं कैसे सिट करती हूँ तो देखिए यह देखिए एक मैरी गोल्ड इसमें है और हाँ मैंने यह चना भाजी की थोड़ी से हर्वेस्टिंग की है यह मेरी लिए आराम से हो जाएगा बच्चों को ज्यादा इंट्रेस्ट नहीं है तो मैं दिखाऊं कि कितना प्लांट मैंने कल लगाया यह देखिए एक दो तीन चर पाँच यह मैंने मटके में लगा दिया चै और यह साथ इसको तो मैंने पॉट में लगाया बाकि यह सब फ्री के प्लांटर में लगे हैं और साथ प्लांट रेडी होंगे और पीले कलर के फ्लार खिलेंगे इसमें तो कितने प्यारे लगेंगे गार्डन कितना भरा भरा लगेगा तो यह छोटी छोटी तैयारियां करते रहने चा रहेंगे और गार्डन कभी भी आपका सुना सुना खाली खाली नहीं लगेगा तो ज्यादा कुछ बड़ा में नहीं करती लेकिन छोटा छोटा यह सम्में करती रहती हूं देखें लेंटा न अभी लैशूनिया बेल मेरे पूरे फार्म पे है काम बहुत फैला है गार्डन में तो मैं करती जाती हूं ए छोटी छोटी चीजें आपको लिखाती जाती हूं मिट्टी की गुडाई करते ही रहे आजकर क्योंकि फंगस लगने का बहुत खत्रा रहता है और फंगस के लिए मैं जो फर्टिलाइजर शेयर करती हूं नीमोयल का अलोवीरा का यह सब अप्लाई करते रहे हल्डी राख गुड़एश यह सारी चीजें जो भी आपके घर पे अबिलेबल है थोड़ा थोड़ा प्लाई आप करते रहे हैं डैमेज पत्तियां हटाते रहे हैं इस्पैंड फ्लार हटाते रहे हैं पिर बस आपका गार्डन बिल्कुल चमक उठेगा अब देखें कटिंग सी ही लगे यह फोर्विया मिली इसका यह चोटा साइज है इतना प्यारा लग रहा है हम जितने प्लाण्ठ है हम चाहें कि ज protecting भी प्लान्ट हमारे गार्डन में लगे सब लगे सब लवन धर्व न्याशरी से लाया और वी उनमें प्लांटर्स यूज हो हम खरीद के ही बनाएं तो बहुत जादा पैसा खर्च हो जाएगा तो आप देख सकते हो मैं तो दिखाती रहती हूं अपना गार्डन में पूरा ही दिखाती हूं मैं कुछ नहीं चिपाती कि मैं वेस्ट माटेरियल का किस तरीके से यूज करती हूं और गार्डन हमेशा रंग भी रंगा आपको ऐसा नजर आता रहेगा तो बस प्रेंड आज के यही थी मेरी छोटी शी शेरिंग फिर किसी नए वीडियो पर मिलती हूं फिर कोई छोटी शी शेरिंग लेके आऊंगी मैं आपसे तो जो भी नए है प्लीज सब्सक्राइ कर लें और पसंद आए वीडियो तो लाइक शेरि कमेंट करें तो ओके फ्रेंड बाए